लो फिर आ गए हम यार फिर मर योड़ो जेंगे तो चालो तो फिर आ गए हम वैसे तुम्हें कोई नब भाना डून लेता हूं बार बार आपके सामने आने का तो आज की इस वीडियो में आपन अन्बोक्सिंग करने वाले रेट टेप की शूज की वैसे आपने थमनील देख दिया होगा शूज कापी शांदार होने वाले तो आज मैं आपको बताऊंगा सारे प्रोजन कोंस इन शूज के तो बिना टाइम वेस्ट के वे इंट्रो में चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे बहले इंके अन्बोक्सिंग करते हैं बोक्स बता देता हूं बोक्स क कोई जरुत नहीं है आपको इक्तेपे नहीं करने कलर मैं आपको बता देता हूं एक बार ब्लू एंड ग्रे कलर में यह वाले शुरू के अमंगवा है तो वैसे तो इस शूज वैसे प्रैस में लास्ने रिविडिल करूंगा तो अभी नहीं बता रहा हूं तो सारी चीज़ उसकी लुकिंग काफी बड़ी होने वाल यह तो यह तो लुकिंग की बाद दोनों शूज सेम हैं एक को साइड में रखते हैं और अब एक एक करके मैं आपको सारी डिटेल्स बताता हूं शूज की तो बेसिकली शूज है वाइट है ग्रे और हलका सा ब्लू कलर वाला जो ट लेदर है कुछ जो टेक्शर वाला लेदर है उसमें कुछ रबर है तो काफी कुछ मिक्सिंग साइब पूरा इसका तो सुरू करते हैं सबसे नीचे से इसका जो आउटर शोल है वो ब्लू कलर का यह मतलब ग्रे कलर का ही है ग्रे यह नहीं है कोई बात नहीं है इसमें आसी मजाग चलता रहता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह ब्लू इस्टोन है यह आउटर सोल आपका ब्लू कलर में मिलेगा इचे काफी मजबूत है वह मतलब दबने वाला तो बिल्कुल भी नहीं दबता भी इता हार्ड है नहीं तो चलता और यह वाली जो है स्टिप्स वगरा बने वी है तो काफी डिटेलिंग दीवी है इस पे डॉट डॉट्स बने वी है कुछ पीछे इस पे जो है कुछ लाइन से और फिर रेट टेप की ब्रेंडिंग है बिल्कुल एक दम ऐसे नेम पलेट की तरह ही इस अंदर की साइड भी इन पे डॉट्स वगरा बने वे हैं स्टिप टाइप की डिजाइन दी हुई है उपर वाला फैब्रिक जैसे कि मैंने आपको बताया था लेदर वाले फैब्रिक में तो यह आपको सबसे उपर तो वाइट लेदर में मिल जाएगा वाइट कलर के में और प्लेन है यह शाइन वाला नहीं है टेक्शर वाला लेदर है और यह ग्रे कलर में अपना अब साइट से भी बात करें तो एक तो यह आ गई पट्टी इदर बाकी नॉर्मल वह शाइन वाला लेदर आ गया फिर यह पीछे ब्लू वाली डिटेली और इधर रेड टेप का फिर साइड में लोगो गया रेड टेप के ब्लू कलर में अगयी रेड टेप का लोगो आ गया अंदर की साइड लोगो इस पे है यह वाली पे जो इस रिप है ब्लू कलर की और भार की साइड यह आपका लोगो जो की यह वाला लोगो है काफी बढ़िया लोग देगा आपको अंदर की साइड इसक का लेस्का फैबरिक ठीक है लेस्क पे भी प्लस्स बाइंगे अपन बाद में और इसकी जू टंग है उसका मेस फैबरिक है तो वह. थीक है अच्छा काफी भी hoor निये है और सही है ध defect की बात हो गई सारा अ sanctव When returned अब बात करते हैं इसकी durability की जल्दी जल्दी वीडियो खतम करना आपको ज़्यादा पकाऊंगा नहीं वैसे में तो durability की बारे में अगर मैं बात करूँ ना तो इसको मैं किदर भी कैसे भी move करूँ इदर भी हाथ से तो ये विल्कुल भी हिलता भी नहीं है इत्ता मजबूत है ना और literally इत्ता मोटा सोल है इसका तो इत्ता hard और इत्ता मोटा सोल है ना तो इसमें तो मतलब थोड़ा weight भी extra add हो जाता है और थोड़ा heavy भी हो जाता है shoes दिखने में भी काफी bulky हो जाता है stylish भी लगता है ऐसा नहीं है कि सबको यह चीज पसंद नहीं आती है काफी लोगों को यह वाली चीज पसंद आती है heavy soul हो गया फिर उपर यह design तो दिखने में काफी bulky सा और एकदम heavy सा look आता है यह दिको side से तो यह चीज extra इसमें add करती है look तो काफी बढ़िया उभर के आता है लोग इसकी वज़े से बाकी यह hard होनी की वज़े से आपको कुछ uncomfort भी feel हो सकता है मतलब उसके लिए मैं आपको आगे बताऊंगो वो सारी चीजे अब इसकी बात करते हैं पेस्टिंग की पेस्टिंग के मामले में तो शूज मुझे एक नमबर लगे सच में मतलब काफी सारे आपने नॉर्मल ब्रांड के शूज देखते हैं उनमें पेस्टिंग की दिक्कत मतलब दिखती भी है कहीं गलू लगा हुआ भी दिखता है लेकिन आप थोड़ा ब्रांड की तरफ जाते हो तो यह आपको थोड़ा फाइद देखता तो पेस्टिंग में एक two-way ंशियाए जो हइसकी और टभल में है कहीं कहीं तो कहीं सिंगल में तुस सिलाइं में भी कहीं फेर दागा निकला हुआ रिकरा रेडिग और लूज कॉह पर देखने को नहीं मिला क्हीं पर फटा होऊ आप निकला हुआ फैब्रेग कु लुक देखी हाई कोलर में है लो कोलर में होता डाउन में तो नॉर्मल सा लगता लेकिन थोड़ा फंकी सा लुक देता है ये कोलर इसको और अंदर जो इसके कुशन है वो नॉर्मल सा कुशन है ज्यादा है भी भी नहीं लगाया हुगा कुशन लेकिन ठीक है चल जाएगा और एकदम मैंसे दबने वाला, तो आपको काफी comfort भी मिलेगा इसमें, अब जो असली चीज की बात करूब, हर बार से तो कुछ भी बना देते हैं, लेकिन brand की जो quality या जो पहचान होती है, जो चीज में जो खासियत होती है, वो यही होती है कि details, जो चीज को अच्छे से जो ब fix है, अंदर से कहीं कपड़ा निकला हुआ हो, या फिर जो शिलाई वगेरा में कोई कमी रखी गई हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल जैसा भार से finishing है, एज जित इस finishing अंदर से भी है, तो inner sole हो गया, outer sole, भार का पूरा fabric, सब के मामले में एक number है, अब एक जो दो चीज से आप इसको अगर दबाऊगे ना, उपर वाले fabric को, तो बिल्कुल comfortable है, और पूरा सही से move होता है, लेकिन जो पीछे collar के नीचे वाला यह जो हिस्सा है ना, अब यह इसकी burn out की वज़ए से यह क्या दिक्कत है, यह भूत ही ज्यादा hard है, बिल्कुल भी नहीं दब रहा है लेकिन वो offer price है, original price में आपको आगे बताऊँगा, वो offer मेरे को कहां से मिला, मैंने कहां से करीदे, original price क्या है, वो जाने के लिए end में जरूर देखना है end तक, तो price range के सबसे less, काफी कमजोर है, और इसकी जो tongue है, वो भी बहुत ज़दा heavy नहीं है, बहुत ज़दा hulky है, य वो नहीं है इसके अंदर, तो यह चीज मुझे थोड़ी सी missing लगी, अब इसके overall comfort की बात करूँ, तो overall comfort तो साइध अपनको पहन के ही पता चलेगा, तो मैं थोड़ी बकवास करते हैं, इनको पहन भी लेता हूँ, और आपको इसका comfort में बता देता हूँ, तो यह पीछे वा के लिए थोड़ा कम सू टेबल रहेगा, यह पन दोनोई चीजे discuss करेंगे, तो इसकी पहली कमी बताने के लिए, अब इनको पहनना पढ़ेगा, जो मुझे चीज सब से अचीब लगी, तो क्या करूँ, मैं टेबल पे चड़ जाओं क्या, तो यह आपको पहन के दिखाने के मुझे लिटरली टेबल पे चड़ के आपको पहन के दिखाना पढ़ेगा, तो एक तो यह वाला जो हिस्सा है, वो काफी लंबा है, यहां तक इसमें लेस है, लेकिन आपको इना हर बार शूज पहनने के लिए, यह देखो ना तो यहां से और यहां से आपको पहनने में भी और फोड़ा सा टाइट लगेगा, और हर बार मेरे ही साब से आपको यह लेस को खोल के ही शूज पहनने पढ़ेंगे, क्योंकि कई बार होता है, न कई शूज में आप लेस को खोलना यह नहीं बढ़ता, आरहम से शूज को खोल भी सकते हो, पहन भी सकते हो, अब यह देख पैर में इस तरीके के लगेंगे, तो एक बार बात करते करते हैं, एपन दोनों शूज पहल लेते हैं, फिर मैं आपको दोनों चीजे बताता हूं, तो पैनने में थोड़ी सी दिक्कत तो आएगी, क्योंकि ये वाला एरिया थोड़ा लंबा है, अलब ये जो लेस वाला है, त तो पीछी जो कोलर है, वो थोड़ी हार्ड है इसकी, बाकी कमफर्ट में कोई दिक्कत नहीं है, इनर सोल इसका काफी बढ़िया है, तो पैरों में नीचे ही साइप काफी कमफर्ट दे रहा है, लेकिन अब जो मैं आपको एक चीज बतानी जा रहा हूं ना, अब एक चीज जल्दी खराब नहीं होंगे, और ज्यादा रिंकल्स भी नहीं आएंगी, तो मतलब ज्यादा लंबे टाइम तक एकदम फ्रेश न्यू लुक बना रहे है इनका, अब मुझे इनके एक दिक्कत जो आई, वो बताने के लिए मुझे थोड़ा टेबल से नीचे उतरना पड़ तो थोड़ी शूज में आवाज जरूर आईगी, जो आपको हो सकता, आपको अनोइन लगे खुद को, और इसके बाद वैसे में टेबल में चड़ गया, आपको पतानी कैसा लग रहा होगा देखने में तो, और दूसरी चीज जो है, वो कमफर्ट इस सोल के वज़े से ही है यह दिखने में भी अट्रेक्टी बनाता है, लेकिन थोड़ा कमफर्ट इशू भी आ जाता है, क्या यह पैर के साथ आपकी अलाइन नहीं होगे, जैसे यह पैर उठाओगे, तो कई शूज होते हैं, वो बिल्कुल उसी साब से, शोल उनका मुड़ जाता है, डह जाते हैं, तो पैर में कमफर्टेबल से लगते हैं, लेकिन यह आपको क्या सीधा रहेगा ना, शूल बिल्कुली, तो थोड़े कमफर्टेबल नहीं लगेंगे, तो आपको थोड़ा बिसकमफर्ट हो सकता है, इस मामले में, तो यह हमने इसके सारे प्रोजन कौन सा आपको बता दिये क्या कमिया है, क्या क्या अच्छाई है, क्या क्या बुराई है, अब एक बार मैं इसकी नहीं हूँ, थोड़ा मतलब पतला साई, अब थोड़ा वेट बढ़ गया, लेकिन मेरे को भी ज्यादा बलकी या हैवी नहीं लग रहे लुक के मामले में, तो मैं आपको ब्लास्ट मे ज्यादा फंकी शूज अच्छे लगते हैं, और बलकी साइड में जाना पसंद करते हो आप, तो आप ये शूज ले सकते हो जरूर से, लेगन आप ये चाहिए कि आपको डेली वेर टाइप से, केजूल वेर टाइप में, आपको एक कमफरटेबल से शूज जो ज्यादा ना कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, शूज एक नम्बर है, शूज में कोई दिक्कत है नहीं, कमफरट के मामले में बढ़ी है, और एक चीज मैं आपको और बताओं, उपर से आपको लग रहा है, एक बार साइड से देख लोगा, अब एक बार उपर से देखते हैं, अब उप जो दूसरों को दिखता है तो इस शूज आप खरीद लोगे तो दूसरों को देखने में हमेशा मस्त लगेंगे खतनाक से लेकिन खुद को उपर से जो लुक आएगा इनका इसकी वज़े से और एक इसकी टंग की वज़े से वह बिल्कुल नॉमल सा ही लुक आएगा जो नॉमल से सूज होते हैं उनकी तरही तो यह तो इनका रिव्यू हो गया एक एडिशनल पॉइंट मैंने एड़ कर दि यह थोड़ा साफोने में थोड़ी सी दिक्कत दे आपको क्योंकि इस पर गंदगी मिट्टी बगेरा जो चिपक जाएगी वह इजी ली उतर पाएगी या नहीं उतर पाएगी वह दो बाद में ही पता चलेगा तो अगर आपको इसका लोंग टाइम चाहिए तो भी इसके ल प्राइस एक्स्ट्रा लेकिन वह 70-80% ओफ करके हमें साथ देते हैं ओफर के साब से वह अलग लग कंपनी का अलग लग मार्केटिंग का तरीका होता है लेकिन यह वाल इशू जा रहे थे अठारा सु रुपए में इंक्यों प्राइस है वैसे लेकिन अभी फ्लिप कार्ट पर यह वाल शिव मुझे पढ़े सिर्व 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 साड़ी ग्यारा सु रुपए की साब से मुझे वर्थिक लगे काफी बलकी से हैवी से शूज देखने में मस लगते हैं और मस लगने के साथ साथ ही सबसे बड़िया बात यह पेस्टिंग बड़ी है क्वालिटी ओल 300 रुपए में तो इधर कि इधर आई बटन में मैं वीडियो डालूगा काफी बड़िया है वही एक साल हो गया मैं अज तक वह यल्लो नहीं है इनका नहीं पता इनको तब यूज करेंगे तो ही पता चलेगा एक साल में बिल्कुल भी पीले नहीं है जब भी दोता हूं बि आपको भी खरीगे इनका फेब्रिक बढ़िया है कमेंट कर देना उस पर वीडियो बना दूँगा यह था आज का वीडियो हमारे रेट टेप की शूज का अन्बॉक्सिंग रिव्यू देखते रही है बने रही है हमारे साथ ऐसे ही मस मस से वीडियो लाते रहेंगे और और वहाँ से खरेड हैंगे और हमने देखा फिंटरेंस से एंस्प्रेशनली वर्सरल्इलेटी दो थीन वीडियो आने वाल आया है थो चैनल को जल्दी से सबस्क्राइब करतो बड़ी बड़ी ऐ बड़ी वीडियो बड़ी ऐ कांटेंट मिलते हैं बाइबाइ वी डिटियो